हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम 24 दिसंबर ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस evs के करेंगे। आपका पहला क्वेश्चन आया था, the animal who can move its ears in different directions which helps him to catch the sounds from all direction is. वह जानवर जो अपने कानों को अलग-अलग दिशाओं में घुमा सकता है, जो उसे सभी दिशाओं से ध्वनियों को पकड़ने में मदद करता है। तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बाघ, टाइगर। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, select the activity which is different from the other activities. उस गतिविधि का चयन करें जो अन्य गतिविधियों से अलग है। तो आपका सेकंड का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, बालों में कंघी करना, कॉम्बिंग हेयर। का थर्ड क्वेश्चन आया था मैच द फॉलोइंग से। तो वन साइड आपका name of the birds and second side description about the nest. तो आपका जो थर्ड का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वह है आपका फोर्थ। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, a group, a group of three eatable each member of which is rich in iron is. तीन खाद्य पदार्थों का एक समूह जिसमें आयरन भरपूर है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, पालक, गुड़, आंवला।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और आप ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को विजिट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए हैं। आप चैनल को विजिट करें और सभी वीडियोस को देख लीजिए।
आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, title of the lesson of the class fifth book written by the president of our country is. हमारे देश के राष्ट्रपति द्वारा लिखित कक्षा पांचवी पुस्तक के पाठ का शीर्षक है। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा, ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, a car covers a distance of 1512 kilometres in 28 घंटे, the average speed of the car is. एक कार 28 घंटे में 1512 किलोमीटर की दूरी तय करती है, कार की औसत गति है। तो इसमें आपको एवरेज स्पीड फाइंड करनी है। तो आपका सिक्स का ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा, 15 मीटर पर सेकेंड। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, in one of the state of our country it is observe that most of the houses in rural areas are made of made on the strong bamboo pillars. The wooden floors are made almost 3 to 3.5 m high. The walls of the houses are also made of wood. Because of heavy rains, the roof of the houses are generally made sloping. This state could be. हमारे देश के एक राज्य में यह देखा गया कि ग्रामीण क्षेत्रों में अधिकांश घर मजबूत बांस के खंभों पर बने होते हैं। लकड़ी के फर्श लगभग तीन से तीन दशमलव पाँच मीटर ऊंचे होते हैं। घरों की दीवारें भी लकड़ी से बनी होती हैं। भारी बारिश के कारण छत, घरों की छतें आमतौर पर ढलान वाली हो जाती है। यह राज्य कौन सा है? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा। ये जो ऐसे घर होते हैं ये आपके आसाम में होते हैं। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, select from the following a group of three states having the coast on the Bay of Bengal. निम्नलिखित में से तीन राज्यों के समूह का चयन करें जिनके तट बंगाल की खाड़ी पर स्थित हैं। तो आपका एट्थ का ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, in Jharkhand the village council panchayat allots land of farming land for farming by draw of lots. The special unit used for the allotment of land is tin. The meaning of this unit is. Jharkhand में ग्राम परिषद पंचायत ड्रॉ द्वारा खेती के लिए भूमि आवंटित करती है। भूमि आवंटन के लिए प्रयुक्त विशेष इकाई टिन है। इस इकाई का अर्थ है, तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। एक भूमि जिस पर एक टिन किसान एक टिन बीज उगाता है, a land on which a farmer grows one tin of seeds. आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, झूम खेती के तहत झारखंड के किसानों द्वारा अपनाई जाने वाली प्रथाओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, सही कथन है। तो आपका टेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए सी ओनली। एक फसल काटने के बाद भूमि को उसी वर्ष के लिए छोड़ दिया जाता है। खरपतवार की राख खाद का काम करती है। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, in our country the tribal people have been using bronze to take many things, pots, statues, etc. Since thousands of years, even now we use bronze in our houses. Select from the following the most appropriate statement about bronze. हमारे देश में आदिवासी हजारों वर्षों से कांसे का उपयोग बहुत सी चीज़ों, बर्तन, मूर्ति आदि बनाने के लिए करते आ रहे हैं। आज भी हम अपने घरों में पीतल का प्रयोग करते हैं। निम्नलिखित में से कांस्य के बारे में सबसे उपयुक्त कथन का चयन करें। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। कांस्य तांबे और टिन का मिश्र धातु है। Bronze is an alloy of copper and tin. दोस्तों ये गूगल ट्रांसलेशन होता है तो हिंदी काफ़ी टफ होती है, एक बारी आप इंग्लिश वाला ज़रूर पढ़ें। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, Kannauj is a city famous for perfume इत्र। This city is a district of one of the states of India called. Kannauj इत्र के लिए प्रसिद्ध शहर है। यह शहर भारत के एक राज्य का एक जिला है जिसे कहा जाता है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, a set of three Indian festivals celebrated on the full moon day is.
पूर्णिमा के दिन मनाए जाने वाले तीन भारतीय त्योहारों का एक समूह है। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक जयंती। ये सारे क्वेश्चन काफ़ी रिपीट होते हैं, इनको आप ध्यान से पढ़िएगा। आपका सिक्सटीन क्वेश्चन आया था, EVS text book at primary level are designed carefully to so the students do not form misconception during teachings. Learning which features of the text book do you think is are the most appropriate towards this? प्राथमिक स्तर पर ईवीएस पाठ्यपुस्तक सावधानी से तैयार की गई है ताकि छात्र शिक्षण अधिगम के दौरान गलतफहमियां न पैदा करें। आपके विचार से पाठ्यपुस्तकों की कौन सी विशेषताएं इसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त हैं? तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा। स्पष्ट करने और भ्रांतियों के गठन से बचने के लिए अवधारणा का विवरण है। There is detailing of concept to clarify and to avoid formation of misconceptions. आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, community region is considered an important teaching learning resource for EVS at the primary level because सामुदायिक संसाधन को प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के लिए एक महत्वपूर्ण शिक्षण अधिगम संसाधन माना जाता है क्योंकि, तो आपका सेवनटीन्थ ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, यह अनुभवात्मक शिक्षा प्रदान करता है। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, students of fifth class is an in an EVS classroom estimate the number of chana seeds required to fill up small box, which process skill can be developed through this activity. EVS कक्षा में पाँचवीं कक्षा के छात्र एक छोटे से बॉक्स को भरने के लिए आवश्यक चना बीजों की संख्या का अनुमान लगाते हैं। इस गतिविधि के माध्यम से कौन सी प्रक्रिया कौशल विकसित की जा सकती है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, अनुमान, प्रेडिक्शन। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, plants and animals are part of the theme family and friends, the reason for such placement is. पौधे और जानवर परिवार और दोस्त थीम का हिस्सा है, ऐसी नियुक्ति का कारण है। आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए और बी। छात्रों को पौधों और जानवरों को अपने परिवार के हिस्से के रूप में मानने में सक्षम बनाने के लिए पौधों को पौधों और जानवरों के प्रति छात्रों में संवेदनशीलता विकसित करना। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, one of the major objective of the teaching of EVS at the primary level is to enable students. प्राथमिक स्तर पर ईवीएस के शिक्षण का एक प्रमुख उद्देश्य छात्रों को सक्षम बनाना है। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा।
कक्षा शिक्षण को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ने में विद्यार्थियों की सहायता करें। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, there is no prescribed text book for EVS for class first and second, which of the following is the most appropriate reason for this. कक्षा एक और दो के लिए ईवीएस के लिए कोई निर्धारित पाठ्यपुस्तक नहीं है, इसका सबसे उपयुक्त कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। ईवीएस भाषा और गणित के साथ एकीकृत है। EVS is integrated with language and mathematics. आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, which of the following is are the most appropriate strategy strategies to sensitize students towards conservation of plants and trees. निम्नलिखित में से कौन पौधों और पेड़ों के संरक्षण के प्रति छात्रों को संवेदनशील बनाने के लिए सबसे उपयुक्त रणनीति है? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, सी और डी। लकड़ी के लंबे वाले गोदाम में जाना, वनों के संरक्षण पर भूमिका निभाना, एक पेड़ को गोद लेना और उसकी देखभाल करना। Visiting a godown having wooden logs, role playing on conservation of forest, adopting a tree and taking care of it. आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, which is the correct approach by an EVS teacher for evaluating students knowledge in EVS. EVS में विद्यार्थियों के ज्ञान का मूल्यांकन करने के लिए ईवीएस शिक्षक द्वारा कौन सा सही तरीका है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों के लिए उपयुक्त उपकरण, उनके पढ़ाने के तरीके और स्थानीय संदर्भों को उपयुक्त बनाया। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, of the option below should ideally follow all activities done by students to consolidate their learnings. छात्रों द्वारा अपने अधिगम को समेकित करने के लिए की गई सभी गतिविधियों का आदर्श रूप से नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प होना चाहिए? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, कक्षा में चर्चा, डिस्कशन इन द क्लासरूम. आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following will be used by EVS teacher to assess the authentic learning of their students. EVS शिक्षक द्वारा अपने छात्रों की प्रामाणिक शिक्षा का आकलन करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग करेंगे? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पोर्टफोलियो। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of the following is the most appropriate strategy और resource while teaching the theme things we make and do. विषय को पढ़ाते समय निम्नलिखित में से कौन सबसे उपयुक्त रणनीति या संसाधन है? चीज़ें जो हम चीज़ें जो हम बनाते और करते हैं। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। विभिन्न निर्माण सामग्री और डिज़ाइनों की पहचान करने के लिए ऐतिहासिक स्मारकों का दौरा, visit to a historical monuments to identify various buildings, materials and designs.
आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, कक्षा तीन के छात्र अपने परिवार के सदस्यों के बारे में सीखते हैं और फिर कक्षा चार में परिवार के पेड़ और कक्षा पाँच में पारिवारिक बातचीत के विचार पर आगे बढ़ते हैं। इस विषय में पाठ्यक्रम दृष्टिकोण है। तो आपका ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, स्थानीय से वैश्विक, लोकल से लोकल टू ग्लोबल। आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन आया था, ईवीएस पाठ्य योजना में विचार करने के लिए शिक्षक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक महत्वपूर्ण तत्व है? तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए, सी और डी। निर्देशात्मक विशिष्ट उद्देश्य, प्रमुख अवधारणाएं और प्रक्रिया कौशल, सामान्य उद्देश्य। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is the most appropriate strategy to teach EVS to the visual impaired students? दृष्टिबाधित छात्रों को ईवीएस पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति सबसे उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए, बी और डी। ऑडियो पाठ तैयार करें, स्पर्श सामग्री या बड़े प्रिंट का प्रयोग करें, ईवीएस पाठ को यथासंभव ठोस ऑब्लिक मूर्त बनाएं। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, Salim wants to take students of primary classes on a field visit while teaching the theme water. Which of the following sites will he select? Salim प्राथमिक कक्षाओं के छात्रों को पानी विषय पढ़ाते हुए एक क्षेत्र के दौरे पर ले जाना चाहता है। वह निम्नलिखित में से किस साइट का चयन करेगा? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए, बी और सी। जल संचयन संयंत्र, जोहात और बावली। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।
आज हम 24 दिसंबर को हुए CTET 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चन CDP कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन आया था, choose the correct statement about development, विकास के बारे में सही कथन का चयन करें। तो दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विकास परिवर्तनीय है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, विकास के निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत प्रस्तावित करता है कि बच्चे हाथों की मांसपेशियों पर नियंत्रण अंगुलियों की तुलना में अपेक्षाकृत पहले कर लेते हैं? तो दोस्तों, आपका सेकंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, समीपस्थ सिद्धांत या अधोगामी सिद्धांत, प्रॉक्सिमोडिस्टल प्रिंसिपल। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, Physical traits of colour of eyes and hairs are hair are. आँखों और बालों के रंग के भौतिक लक्षण डैश है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आनुवांशिक होते हैं या विरासत में मिला। दोस्तों ये गूगल ट्रांसलेटेड होता है, इसलिए थोड़ी हिंदी इसकी टफ होती है, तो एक बार ये आप इंग्लिश को ज़रूर पढ़ लिया करिए। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, dash is the primary agency of socialization of children. Dash बच्चों के समाजीकरण की प्राथमिक एजेंसी है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, परिवार, फैमिली। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, when a child can solve a problem with concrete object only, his problem solving characteristics come under the stage of. जब कोई बच्चा किसी समस्या को केवल ठोस वस्तुओं से ही हल कर सकता है या मूर्त वस्तुओं से ही हल कर सकता है तो उसकी समस्या समाधान विशेषताएं किस चरण में आती हैं? तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, कंक्रीट परिचालन चरण, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, एक बच्चे ने मानसिक रूप से नोट किया कि वे सभी प्राणी जिनके पंख होते हैं और जो उड़ सकते हैं पक्षी कहलाते हैं। बाद में उसने एक चित्र पुस्तक में एक चमगादड़ देखा और उसे एक स्तनपायी के बजाय एक पक्षी के रूप में पहचाना। यहाँ वर्णित ज्ञान निर्माण की प्रक्रिया है। तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, समावेशन, आसिमिलेशन। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, who propose the term zone of proximal development. समीपस्थ विकास क्षेत्र शब्द का प्रस्ताव किसने दिया था? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा, लेव वाइगोत्स्की। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन बच्चे के संज्ञानात्मक विकास पर जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की के विचारों के बीच प्रमुख अंतर को सही ढंग से निर्दिष्ट करता है? तो आपका एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। जबकि पियाजे ने अपनी दुनिया को समझने के लिए बच्चों के स्वतंत्र प्रयासों पर जोर दिया, वाइगोत्स्की संज्ञानात्मक विकास को सामाजिक रूप से मध्यस्थ प्रक्रिया के रूप में देखते हैं। कहने का अर्थ है पियाजे बच्चे के स्वतंत्र प्रयासों द्वारा जगत को अनुभव करने पर जोर देते हैं, जबकि वाइगोत्स्की संज्ञानात्मक विकास को सामाजिक मध्यस्थ प्रक्रिया के रूप में देखते हैं। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, फातिमा का कारण आपको ईमानदार होना चाहिए क्योंकि तब आपके माता-पिता को आप पर गर्व होगा। लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक तर्क के सिद्धांत के किस चरण में फातिमा आती है? तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा,
Good boy good girl orientation. आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, which of the following will help in creating a conduct a conducive learning environment in class. निम्नलिखित में से कौन कक्षा में सीखने के लिए अनुकूल माहौल बनाने में मदद करेगा? तो आपका टेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सभी छात्रों को भागीदारी के समान अवसर प्रदान करना, providing equal opportunities of participations participation to all the students. आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, which of the following is a primary characteristic of progressive education. निम्नलिखित में से कौन प्रगतिशील शिक्षा की प्राथमिक विशेषता है? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, कक्षा में लचीला पाठ्यक्रम और मूल्यांकन, flexible curriculum and assessment in the classroom या पाठचर्या और आकलन में लचीलापन। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, according to Howard Gardner theory of multiple intelligences, if a child in the classroom is able to respond appropriately to the temperaments, intentions and moods of peer group, she has. Howard Gardner के बहुबुद्धि के सिद्धांत के अनुसार यदि कक्षा में कोई बच्चा सहकर्मी समूह के स्वभाव, इरादों और मनोदशा के प्रति उचित प्रतिक्रिया देने में सक्षम है तो उसके पास है। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा, इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस, अंतर्वैयक्तिक बुद्धि। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, while teaching the concept of occupation, Monica showed flash card of both men and women in non-traditional roles. This strategy will help in. व्यवसाय की अवधारणा को पढ़ाते हुए मोनिका ने गैर पारंपरिक भूमिकाओं में पुरुषों और महिलाओं दोनों के फ्लैश कार्ड दिखाए। इस रणनीति में मदद मिलेगी। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। लिंग स्टीरियोटाइप लचीलेपन को बढ़ावा देना, प्रमोटिंग जेंडर स्टीरियोटाइप फ्लेक्सिबिलिटी या लैंगिक रूढ़िवादिता में लचीलेपन को प्रोत्साहन मिलेगा। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is not a higher order thinking skill. निम्न निम्न में से कौन उच्च कोटि का चिंतन कौशल नहीं है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, रिकॉल, प्रत्यय स्मरण। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, which of the following is the example of criterion referenced assessment. निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड संदर्भित मूल्यांकन का उदाहरण है? तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सीखने के लिए न्यूनतम स्तर की कसौटी पर आधारित एक परीक्षण, a test based on a criterion of minimum level of learning. आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, the right of person with disabilities act 2016 के अनुसार किसी ऐसे व्यक्ति को संदर्भित करने का सही तरीका है जिसकी बौद्धिक कार्यप्रणाली में सीमाएं हैं। तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, बौद्धिक अक्षमता वाला व्यक्ति, पर्सन विथ इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस एंड ये सोल्यूशन अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following does not characterize inclusion. निम्नलिखित में से कौन समावेशन की विशेषता नहीं है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, श्रवण बाधित बच्चों के लिए एक अलग स्कूल होना। Having a separate school for children with hearing impairment या श्रवण अक्षमता वाले बच्चों के लिए अलग विद्यालय का प्रावधान। दोस्तों इस बात पर जरूर ध्यान दिया करिए, क्वेश्चन में पूछा गया गया है, इसमें पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन समावेशन की विशेषता नहीं है, इसलिए इसका ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, राजन अपनी दुनिया में खोया हुआ प्रतीत होता है क्योंकि वह दूसरों के साथ आंखों के संपर्क से बचता है और दिन भर के और दिन भर अकेले ही खेलता है। राजन का व्यवहार निम्नलिखित में से किस विकार का संकेत दे रहा है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, आत्मकेंद्रित स्पेक्ट्रम विकार या स्वलीन क्रम विकार। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, पाठ पढ़ते समय चूक, उलटफेर और प्रतिस्थापन करने में कठिनाई किसका संकेत है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, डिसलेक्सिया। क्वेश्चन में पूछा गया था, विषय वस्तु को पढ़ते समय शब्दों को हटाने, उलट कर लिखने और बदल कर लिखने में कठिनाई आना किस विकार की तरफ इशारा करता है? आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, the ability to think about something in novel and unusual ways and coming up with unique solutions to a problem is called. किसी चीज़ के बारे में नए और असामान्य तरीके से सोचने और किसी समस्या के अनूठे सावधान अनूठे समाधान के साथ आने की क्षमता कहलाती है। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, सृजनात्मकता, क्रिएटिविटी। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों के साथ चर्च अपने विद्यार्थियों के साथ चर्चा को सुविधाजनक बनाने के लिए पाठ और फलों और सब्जियों के कुछ चित्रों का उपयोग करती है। छात्र इन विवरणों को पिछले ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की अवधारणाओं को सीखते हैं। यह दृष्टिकोण आधारित है। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, ज्ञान का निर्माण, कंस्ट्रक्शन ऑफ नॉलेज। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, सृजा को विश्वास है कि वह पिछली बार की तरह ही आगामी गणित की परीक्षा में असफल हो जाएगी और उसने इस विषय में प्रयास करना बंद कर दिया है। साथ ही उसकी शिक्षिका उससे कम अपेक्षाएं रखती है। सृजा है, तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सीखी हुई लाचारी का अनुभव करना, आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, अबीर की कक्षा में बच्चे संयुक्त रूप से ज्ञान का निर्माण करने के लिए शिक्षक और साथियों के साथ चुनौतीपूर्ण गतिविधियों की एक विस्तृत श्रृंखला में भाग लेते हैं। इस प्रकार की कक्षा कहलाएगी। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सामाजिक रचनावादी या सामाजिक संरचनावादी, सोशल कॉन्स्ट्रक्टिविस्ट। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, which of the following pedagogical strategies does national education policy twenty twenty propose. निम्नलिखित में से कौन सी शैक्षणिक रणनीति राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 प्रस्तावित करती है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, फर्स्ट सेकेंड एंड फोर्थ। पूछताछ आधारित शिक्षा, कहानी कहने पर आधारित शिक्षा, शिक्षा शास्त्र, चर्चा आधारित कक्षाएं, inquiry based learning, story telling based pedagogy, discussion based classroom. आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, referring to similar problems to arrive at the solution for given problem is referred as. दी गई समस्या के समाधान के लिए समान समस्याओं का उल्लेख करना कहलाता है। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, एनालॉजी, अनुरूपता, सादृश्य। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, concept maps helps in facilitating understanding of concepts by. अवधारणा मानचित्र निम्नलिखित द्वारा अवधारणाओं को समझने में मदद करते हैं। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सूचना का संश्लेषण और आयोजन, सिंथेसाइजिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग इंफॉर्मेशन या जानकारी को संश्लेषित और सुव्यवस्थित करके। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, errors made by children in the process of learning are indicative of. सीखने की प्रक्रिया में बच्चों द्वारा की गई त्रुटियां किसकी सूचक हैं? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, वयस्कों की तुलना में बच्चों की सोच में गुणात्मक अंतर, qualitative difference in children's thinking as compare to adults. आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, it is very important for a teacher to have the ability to put herself in students place and feel what they feel, this ability is called dash. एक शिक्षक के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि वह स्वयं को विद्यार्थी के स्थान पर रखने की क्षमता रखता हो और जो वे महसूस करते हैं उसे महसूस कर सके। इस क्षमता को डैश कहा जाता है। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, तदानुभूति, एम्पैथी, तदानुभूति। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, in a situation when outcome is uncertain but focus is on failure, a child is likely to experience dash. ऐसी स्थिति में जब परिणाम अनिश्चित होता है लेकिन विफलता पर ध्यान केंद्रित होता है, एक बच्चे को डैश का अनुभव होने की संभावना होती है। तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, एंग्जाइटी, चिंता।
आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, which of the following strategies will not enhance the quality of the teaching learning process. निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की गुणवत्ता में वृद्धि नहीं करेगी? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। बच्चों को लेबल करने के लिए कई तरीकों का उपयोग करना, using multiple ways to label the children. दोस्तों इस बात पर ज़रूर ध्यान दिया करें, क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। इसमें पूछा गया था शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की गुणवत्ता में वृद्धि नहीं करेगी, इसलिए आपका ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, बच्चों को लेबल करने के लिए कई तरीकों का उपयोग करना। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आज हम 24 दिसंबर को हुए Ctet 2021 paper 1 के हिंदी के फुल 30 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों आपके स्टार्टिंग के 15 क्वेश्चंस आपके पैसेज बेस्ड होते हैं, जिसमें आपका एक गद्यांश गिवन होता है और दूसरा पद्यांश। आपके गद्यांश से कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं और फिर पद्यांश से। तो दोस्तों आपका पहला ये गद्यांश गिवन है, आप इसे आराम से पढ़ लीजिए और फिर आंसर निकालने का प्रयास कीजिएगा। मैं आपके इस पैसेज से पूछे गए प्रश्नों के उत्तर अभी आपको बताते चलूँगी। तो ये आपका गद्यांश दिया गया था, आप इसे पढ़ लीजिए। तो आपका इस गद्यांश से पहला क्वेश्चन पूछा गया था, यकीनन बड़ा आदमी है, सादिक का बड़े आदमी से क्या आशय रहा होगा? तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। आपका दूसरा क्वेश्चन इस पैसेज से पूछा गया था, सादिक बिरयानी की परात से मक्खियाँ क्यों उड़ा रहा होगा? तो आपका सेकंड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, मक्खी देखकर ग्राहक बिरयानी नहीं खरीदेंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल पर विजिट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए। आपका थर्ड क्वेश्चन पूछा गया था, दाल उत्तर पाकर नवाब साहब को हैरानी क्यों हुई होगी? तो आपका थर्ड का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, दाल विशेष पकवान की श्रेणी में नहीं आती है। आपका फोर्थ क्वेश्चन इस पैसेज से पूछा गया था, सादिक के अब्बा किस पकवान के लिए मशहूर थे? तो आपका फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उड़द की दाल। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन आपके इसी पैसेज से पूछे गए हैं जो आपका गद्यांश दिया गया है। आपका फिफ्थ क्वेश्चन इस गद्यांश से पूछा गया था, कादिर ने तसल्ली से जवाब दिया, वाक्य में रेखांकित शब्द के स्थान पर कौन सा शब्द प्रयुक्त किया जा सकता है? तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, धैर्य।
तो इसलिए आपका तसल्ली के स्थान पर धैर्य आ जाएगा। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन पूछा गया था, नवाब मोहम्मद कादिर की दुकान पर क्यों आए थे? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उन्हें नए पकवानों के स्वाद चखने का शौक था। आपका सेवेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, और बेदिली से बोला रेखांकित शब्द के स्थान पर लिखा जा सकता है। तो आपको बेदिली का समतुल्य शब्द बताना था, बेसिकली समानार्थी शब्द। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बेरुखी। आपका एट्थ क्वेश्चन इसी गद्यांश से पूछा गया था, एक बड़ी अंगीठी पर कबाब भूनने में मशगूल थे, रेखांकित शब्द के स्थान पर लिखा जा सकता है। तो आपका एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, व्यस्त। ये सारे आपके समानार्थी शब्द ही पूछे गए हैं। आपका नाइन्थ क्वेश्चन इस गद्यांश से पूछा गया था, किस वाक्य में गुणवाचक विशेषण का प्रयोग हुआ है? तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, यकीनन बड़ा आदमी है। अब दोस्तों ये आपका दूसरा पैसेज दिया गया था, जो कि आपका ये पद्यांश गिवन है। आप इस पद्यांश को आराम से रीड कीजिएगा। ये पैसेज आपके दो पेजेस में आया है, तो मैं आपको पूरा पद्यांश शो कर रही हूँ। ये आपका पूरा पद्यांश इस तरह आया था। इधर से आपका, इधर से आपका स्टार्टिंग है और इधर पर आपके ये पद्यांश की लाइनें ख़त्म हो रही हैं। तो आपका इस पद्यांश से पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था वह ये है, प्रस्तुत पद्यांश का केंद्रीय भाव क्या है? तो आपका टेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, बाधाओं से जूझने वाले ही जीवन में बहुत कुछ कर पाते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आपकी ये सीरीज़ कंटिन्यू चलती रहेगी, आपका एक दिन का भी लॉस नहीं होगा और आपके CTET एग्ज़ाम से पहले आपके सारे पेपर्स कंप्लीट करा दिए जाएंगे। बाकी आप मेरे चैनल को स्क्रॉल करें तो मैंने ऑलरेडी बहुत शिफ्टों के पेपर्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, तो आप चैनल को ज़रूर विजिट करें। इस यूट्यूब चैनल पर आपको मैक्सिमम सारी शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं, तो आप अपलोडेड वीडियोस को, प्लेलिस्ट को चेक करें, आपको मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन इस पद्यांश से पूछा गया था, जिसने मुझको गैर दिए से अभिप्राय है, तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, परायों को भी अपना बनाया। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन इस पैसेज से पूछा गया था, जिसने मुझको दो पैर दिए का मूल भाव है, तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, आगे बढ़ते रहने की प्रेरणा दी। आपका थर्टींथ क्वेश्चन इस पद्यांश से पूछा गया था, हर ठोकर में भीतर कुछ छलक छलक पड़ता, का आशय है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, विपत्तियों में मन दुखी हो जाता है। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन इस पद्यांश से पूछा गया था, समतल राहों में चलने से क्या पाऊंगा, रेखांकित शब्द किस ओर संकेत कर रहा है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, सीख। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन इस पद्यांश से पूछा गया था, नज़ारों का अर्थ है। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, दृश्य। तो दोस्तों आपके इधर पर गद्यांश और पद्यांश से पूछे गए पंद्रह क्वेश्चंस खत्म हो जाते हैं। तो दोस्तों आपका सिक्सटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, चॉम्स्की के अनुसार मानव मस्तिष्क में स्थित नियमों का समूह कहलाता है। तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सार्वभौमिक व्याकरण। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, भाषा एक सामाजिक संकल्पना है, इसमें यह विचार सम्मिलित है कि भाषा डैश। तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सामाजिक अंतःक्रिया के द्वारा अर्जित की जाती है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका एटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा अर्जन के व्यवहारवादी सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, सामाजिक अंतःक्रिया। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, भाषा विकास का संज्ञानात्मक सिद्धांत समर्थन करता है कि भाषा डैश। तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बच्चे के बोलना शुरू करने से पहले संकल्पना की समझ पर निर्भर करती है। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन से प्रारंभिक साक्षरता से संबंधित नहीं है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पठन कौशल विकसित करने की तकनीक है? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए सही है तथा बी गलत है। तो आपके कथन जो दिए गए थे वह थे, कक्षा में पठन कोना पठन कौशल के विकास में सहायक है, और बी दिया गया था बच्चों को जोड़े में बैठाकर उन्हें अपनी पसंद तथा नापसंद के बारे में चर्चा करने के लिए कहना। और दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा एलाबोरेट कर देती हूँ कि आपका बी ऑप्शन गलत क्यों है। जो बी ऑप्शन है ये मौखिक कौशल के लिए तो सही है, लेकिन इसमें पूछा गया था पठन कौशल के लिए, इसलिए आपका ऑप्शन दूसरा सही हो जाता है कि जो पठन कौशल के लिए है वो आपका ए पॉइंट तो सही है, लेकिन आपका बी पॉइंट गलत हो जाता है, क्योंकि वो मौखिक कौशल के लिए अच्छा है चर्चा करना, बट पठन कौशल में सहायक नहीं है।
आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन पूछा गया था, अचानक से शब्दों को सीखना तब घटित होता है जब बच्चे डैश के माध्यम से शब्द संपदा सीखते हैं। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पुस्तक के सास्वर वाचन। दोस्तों मैं अगर आपको इलेबोरेट करूंगी तो आपका वीडियो की लेंथ बहुत इंक्रीज़ हो जाएगी, इसलिए बस मैं ये ट्राई कर रही हूँ कि अब आपका लास्ट मोमेंट है तो मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रोवाइड कर सकूँ, क्योंकि अभी तक आप लोगों ने प्रिपरेशन तो ऑलरेडी कर ही रखी होगी अगर आप CTET इस ईयर देने जा रहे हैं, तो इसीलिए मैं बस आपको maximum to maximum question provide करने का ट्राई कर रही हूँ। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पूछा गया था, प्रक्रिया आधारित लेखन उपागम में डैश सोपान के दौरान पाठक तथा लिखने के उद्देश्य को चिन्हित किया जाता है। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पूर्व लेखन। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन पूछा गया था, स्वनिमिक जागरूकता संबंधित है। तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बोले गए शब्दों में स्वनियमों को पहचान कर उनमें परिवर्तन करने की योग्यता से। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रभावकारी पठन रणनीति है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पठन सामग्री में वर्णों या शब्दों के अर्थ निकालना पढ़ना है। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पूछा गया था, एक अच्छे डैश में सभी वाक्य मिलकर मुख्य विचार को अर्थ देते हैं। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, अनुच्छेद। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, जब एक व्यक्ति समाचार पत्र में नौकरी के लिए कोई विज्ञापन पढ़ता है वह डैश। तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पाठ्य वस्तु को बारीकी से पढ़ रहा है। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा एक भाषा अधिगम के संबंध में सही है? तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, भाषा अधिगम की गति मुद्रित एवं लिखित समृद्ध परिवेश में बढ़ जाती है। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, एक भाषा शिक्षिका कक्षा फोर्थ के विद्यार्थियों को एक अनुच्छेद लिखने के लिए कहती है। जब वे लिख लेते हैं तो प्रत्येक बच्चे के अनुच्छेद लेखन में व्याकरणिक त्रुटियों पर लाल घेरा बनाकर उन्हें सही करती है। शिक्षिका की रणनीति। तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, भाषा अधिगम के लिए अनुपयुक्त है। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन पूछा गया था, भाषा अधिगम में कहानी सुनाना डैश एक प्रभावकारी माध्यम है। तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, श्रवण कौशलों को विकसित करने के लिए। तो दोस्तों आज हम लोगों ने 24 दिसंबर को हुए Ctet 2021 paper 1 के हिंदी के फुल 30 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसे ही वीडियोस डेली आपको मिलते रहेंगे। Thank you for watching the videos.